जय श्री राम, सबको प्रणाम। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि गणतंत्र दिवस यानी कि Republic Day क्यों मनाया जाता है। तो सबसे पहले आप लोगों को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं एवं बधाइयां। तो बता दें दोस्तों कि गणतंत्र दिवस राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाया जाता है, जो कि 26 जनवरी को मनाया जाता है। तो चलिए हम इसके बारे में समझते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, एक तरह से मीटिंग हुआ, ठीक है जी। उसका अध्यक्ष जो थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। उन्होंने बोले कि अंग्रेज से हम अपने आप को आज़ाद करना चाहते हैं, मतलब कि स्वतंत्र रहना चाहते हैं। अंग्रेज बोले अथवा मत बोले, हम उसको टाइम देते हैं दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि लास्ट महीना है यानी साल का, ठीक है। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को टाइम देते हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस तक अगर किया तो किया, नहीं किया तो अपना मन से झंडा गाड़ देंगे, हम अपने आप को स्वतंत्र मानेंगे, ठीक है। तो वो माने कब? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को संबंधीनता दिवस के रूप में मनाए जाने लगे। कब? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस में उन्होंने अपने आप को यानी कि स्वतंत्र मान लिए। अब इसके पीछे कारण है बाबू संविधान। ध्यान दीजिएगा, समझिएगा संविधान को। छब्बीस जनवरी के पीछे कारण है संविधान। जब संविधान का निर्माण होने लगा तो कैसे निर्माण आप कर दीजिएगा किसी संविधान को, उसके लिए कुछ चाहिए ना। तो संविधान सभा का गठन हुआ उन्नीस सौ छियालीस में, तो उसमें तीन सौ नवासी गो सदस्य चुने गए। के गो? तीन सौ नवासी गो सदस्य चुने गए। उसमें से उस समय पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान डिक्लेयर नहीं हुए थे, ठीक है जी हाँ। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में दो सौ निन्यानवे गो सदस्य बचे। देखो पहले समझना, उन्नीस सौ छियालीस में तीन सौ नवासी गो थे, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में दो सौ निन्यानवे गो बचे, जिसमें से पाकिस्तान के लोग जो थे वो चल गए, मतलब जहां जहां के लोग थे वो और कुछ घट गए। फिर चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब हस्ताक्षर के समय आया, संविधान पर हस्ताक्षर करने का बारी आया, तो उसमें से दो सौ चौरासी गो सदस्य बचे। अब दो सौ निन्यानवे गो तो थे, उसमें से दो सौ चौरासी गो बचे, और लोग कहाँ गए? तो कुछ का देहांत हो गया, ठीक है, कुछ का मृत्यु हो गया। दो सौ चौरासी गो सदस्य में से पंद्रह गो सदस्य जो थे वो महिला थे। कौन थे? महिला थे, ठीक है। संविधान निर्माण में तेरह समितियां थी, जिसमें प्रारूप समिति सबसे प्रमुख एवं महत्वपूर्ण समिति थी।
इस समिति का कार्य संपूर्ण संविधान लिखना एवं निर्माण करना था। यानी कि बाबू प्रारूप समिति का जो काम था वो संविधान को लिखना और निर्माण करना था। इस समिति का अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे और जो सलाहकार थे वो थे बी एन राव। कौन थे? बी एन राव थे। ये बहुत विद्वान व्यक्ति थे। यही दोनों के कारण, मतलब इन्हीं दोनों के कारण संविधान आगे बढ़ पाया। ठीक है जी, चलिए। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में संविधान का निर्माण किए और संविधान का सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को 26 जनवरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को सौंप दिए। बोले कि हम संविधान को बना दिए हैं, हम लोगों ने मिल करके संविधान को बना दिया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को सौंप दिए किनको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। उसके बाद 26 जनवरी 26 जनवरी जनवरी 1950 को संविधान लागू हो गया। इसी दिन से संविधान लागू होने के खुशी में 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आशा करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा।